Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class2 की Hindi बुक रिमझिम Chapter7 meri kitab। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग ध्यान से सुनिए meri kitab. तो माँ ने वीरू को एक संदेश देकर अपनी बहन के पास भेजा। मौसी ने प्यार से वीरू को अंदर बुलाया और बैठक में ले गई। बैठक में कदम रखते ही वीरू अचरज से ठिठक गई। उसने सोचा, बाप रे, इतनी सारी किताबें! वहाँ नीचे से ऊपर तक किताबों से भरे खानों वाली दो लंबी दीवारें थीं। वह आंखें फाड़े देखती रही। अंत में उसने साहस करके पूछा, क्या आपके पास बच्चों के लिए भी किताबें हैं? मौसी ने कहा, हाँ, यह देखो, यह वाला खाना और यह वाला। वीरू ने हैरानी से कहा, इतनी ढेर सारी किताबें, मेरे पास तो इतनी किताबें नहीं हैं। मौसी ने कहा, यदि तुम चाहो तो मैं पढ़ने के लिए तुम्हें कुछ किताबें दे सकती हूँ। तुम्हें किस तरह की किताबें सबसे अधिक पसंद है? वीरू ने धीरे से कहा, मुझे मालूम नहीं। मौसी ने एक किताब निकालकर वीरू को पकड़ाई और कहा, तुम यह किताब पढ़कर देखो। वीरू घबराकर पीछे हटी और बोली, बाप रे, यह तो बहुत मोटी है। मौसी ने सुझाव दिया, अच्छा तो फिर शायद यह वाली ठीक रहेगी। वीरू बोली, यह बहुत बड़ी है, मेरे बस्ते में नहीं आएगी। मौसी ने एक तीसरी किताब दिखाई, और इसके बारे में क्या ख्याल है? वीरू ने किताब के पन्ने पलटे और यह फैसला किया, इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम है। इतनी छोटी छोटी तस्वीरें और यह किताब बहुत पतली है। सहेली ने कहा, वीरू, मुझे तो लगता है कि मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती। ऐसा करना, अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक फुट्टा लेती आना। वीरू ने पूछा, फुट्टा क्यों? मौसी ने हंसकर कहा, तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए तुम नाप कर ले लेना, ठीक है ना? वीरू ने माँ के भेजे हुए कागज़ को मेज पर रखा और भाग खड़ी हुई।
तो ये था आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग अब इसका अभ्यास करेंगे। तो चलिए देखिए क्या है कि बातें किताबों की। तो आपने ये कहानी तो पढ़ा ही, बस उसी से रिलेटेड आपका जो है प्रश्न उत्तर भी है। तो देखिए क्या है कि क्या तुमने भी बहुत सारी किताबें एक साथ देखी है? अब कहाँ? तो आप क्या लिखेंगे? उत्तर लिखेंगे कि हाँ, मैंने भी बहुत सारी किताबें देखी है। तो कहाँ देखी है? अपने विद्यालय के पुस्तकालय में। अब है दूसरा प्रश्न कि तुम्हारे बस्ते में भी बहुत सारी किताबें होंगी, उन सभी किताबों में से तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है, क्यों है? तो उत्तर लिखेंगे कि मेरी सबसे मनपसंद किताब रिमझिम है, क्योंकि इसमें अच्छी-अच्छी कहानियाँ और कविताएँ हैं। तो आपकी जो मनपसंद किताब है तो आप वो अपने पसंद का लिख सकते हैं। अब है कि यहाँ कुछ किताबों के पन्नों के चित्र दिए हैं और उनके नाम लिखे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ चित्र हैं किताब के और उसके नाम लिखे हैं। तो तुम इनमें से कौन सी किताब पढ़ना चाहोगे, क्यों? तो उत्तर लिखेंगे कि मैं इनमें से बजती गेंद किताब पढ़ना चाहूँगा, क्योंकि मुझे गेंद के साथ खेलना और उसके विषय में जानकारी लेना अच्छा लगता है। तो आप जो किताब पढ़ना चाहेंगे तो आप उसके बारे में भी लिख सकते हैं। अब है नाप तौल। तो मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा? तो क्यों कहा? आप उत्तर लिखेंगे कि मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए इसलिए कहा क्योंकि उसे कोई भी किताब पसंद नहीं आ रही थी। तो मौसी ने हंसकर कहा कि तुम कल एक फुट्टा लेकर आ जाना, फुट्टा से तुम आकार प्रकार माप कर उसे पसंद करोगी। अब है कि अलग-अलग चीज़ों को नापने या तौलने के लिए अलग-अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। तो तुम नीचे दी गई चीज़ों को किन चीज़ों से मापोगे? तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें रखी हुई हैं, तो आप इसे किन चीज़ों से मापोगे? तो देखिए कपड़े को, कपड़े को आप किससे मापेंगे? तो कपड़े को मापने के लिए हम लोग मीटर का यूज़ करते हैं, तो मीटर से मापेंगे। उसके बाद है आम को, आम को किलोग्राम से, मेज़ को सेंटीमीटर से, कागज़ को सेंटीमीटर से, पानी को लीटर से। तो इस तरह से हम मापेंगे। अब है देखिए आओ खेलें अंत्याक्षरी। तो अब तक तो तुमने बहुत सारे शब्द सीख लिए होंगे, तो आओ शब्दों की अंत्याक्षरी खेलें, देखें तुम कितने शब्द बना पाते हो। शुरुआत हम कर देते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं। तो ये देखिए किताब है, यहाँ पे किताब दिया हुआ है। तो किताब के बाद क्या लास्ट में आ जाता है ब, तो ब से हो जाएगा बंदर। उसके बाद अंत में आ जाता है रॉ, तो रॉ से रस्सी। उसके बाद यहाँ लास्ट में सी आ जाता है, तो सी से सीमा, सीमा हो गया। उसके बाद लास्ट में माँ आया, माँ से माला। इसके लास्ट में आ गया ला, ला से लालू। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में लू आ गया तो लू से लुटेरा। उसके बाद लास्ट में रा आया तो रा आया तो इसका क्या हो जाएगा? राम। तो ये था आपका अंत्याक्षरी। तो अंत्याक्षरी हो चुका है। अब देखिए पसंद नापसंद। वीरू को माँ की सहेली ने किताबें चुनने के लिए कहा तो वह नहीं चुन पाई। तुम्हें अपनी पसंद की चीज़ें चुनने को कहा जाए तो तुम क्या-क्या चीज़ें चुनोगे? तो क्या लिखेंगे आप? देखिए कहानियों की किताब, टॉफ़ी, चाबी वाली कार, गुड़िया, कूदने वाली रस्सी, सुंदर सुंदर फूल। तो आप जो भी चीज़ चुनना चाहेंगे तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं। तो बच्चों आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको पढ़ के कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और आपको समझ में आया या नहीं। अगर नहीं आया तो आप वो भी पूछ सकते हैं मुझसे। और अगर आपको पढ़ के अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास में दी गई बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.